हमारे नए वीडियो में आप लोग का स्वागत है। तो हेलो फ्रेंड, पिछला वीडियो में आपको तीस नंबर का ब्लाउज बताई किस तरह तीस नंबर का ब्लाउज बनाया जाता है। फोर टेक्स में बताई जो डॉट वाला होता है। तो फ्रेंड कहीं कहीं पे डॉट बोलते हैं, कहीं कहीं पे सादा ब्लाउज बोलते हैं, कहीं कहीं पे टेक्स वाला ब्लाउज बोलते हैं। तो फ्रेंड तीस नंबर से मैं शुरू की हूँ और आप तक जितना आप लोग का नंबर है वहाँ तक मैं आपको बताएगी कि किस तरह कटिंग किया जाता है। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। इसकी सबसे पहले पूरी लंबाई देखेगी मैं, लंबाई कितना है ये देखिए, पूरी लंबाई इसका चौदह इंच है। ये देखिए फ्रेंड फ्रेंड इसकी पूरी लंबाई यहाँ से और यहाँ तक चौदह इंच है। ये देखिए फ्रेंड, गले का लंबाई मेरे सात इंच है, तो सात इंच में पूरा नहीं लेगी, छः इंच लेगी, छः इंच पाँच पॉइंट लेगी। जब भी हम लोग सिलाई कटिंग करते हैं, इसको जब भी हम लोग कटिंग करेंगे तो सात इंच आ जाता है। ये देखिए कटिंग करना, उसके बाद में जो हम लोग पाइपिंग करें या तुड़पाई करें तो इस तरह अपना जो है आधा इंच इसमें आ जाएगा। तो ये देखिए इस तरह आपका आधा इंच आ जाएगा। आते हैं फ्रेंड आर्म होल पे। ये देखिए आर्म होल में ये देखिए पाँच इंच पाँच पॉइंट आर्म होल का ये लंबाई ली हूँ। ये जो लंबाई होता है, ये देखिए फ्रेंड आर्म होल मैं पाँच इंच पाँच पॉइंट ली हूँ। ये देखिए पाँच इंच पाँच पॉइंट ली हूँ आर्म होल को। छाती का मेरे बीस इंच पाँच पॉइंट है, तो मैं उसका आधा लेगी दस इंच टू पॉइंट हाफ। ये देखिए यहाँ पे है, इसकी जो है दस इंच टू पॉइंट हाफ लेगी मैं। फ्रेंड आते हैं कमर पे। ये देखिए, ये देखिए कमर का चौड़ाई चौदह इंच है, इसका हम लोग आधा करेंगे तो सात इंच आ जाएगा। ये देखिए तो मैं सात इंच लेगी। ये देखिए यहाँ पे सात इंच लेगी। तो फ्रेंड आते हैं अभी टैक्स पे। ये देखिए जो टैक्स है डॉट बोलते हैं। ये देखिए फ्रेंड टैक्स का लंबाई चार इंच है और टैक्स का चौड़ाई आपको यहाँ पे एक इंच रखने का है। जब भी आप पेपर पे कटिंग कर रहे हैं, जब भी हम लोग को निकालने का रहेगा दूसरे कपड़े पे, आपको तीन इंच यहाँ पे चौड़ाई बढ़ा लेने का है। यहाँ पे तीन इंच आपको बढ़ा लेने का है। तीन इंच बढ़ाने से आपका टैक्स बहुत सुंदर बैठ जाता है, ब्लाउज पहनने में कटोरी बहुत सुंदर बैठती है। में कपड़ा नहीं है फ्रेंड, अगर आप में कपड़ा नहीं है तो आप डेढ़ इंच भी निकाल सकते हैं, लेकिन मैं बोलती हूँ तीन इंच निकाल ले निकालने का। ये देखिए फ्रेंड इसकी दूरियाँ जो है तीन इंच पे मैं ली हूँ। ये देखिए इसकी जो दूरी है तीन इंच पे मैं ली हूँ। ये देखिए तीन इंच छोड़ के मैं टैक्स लगाई हूँ। उसके बाद में मैं यहाँ से टैक्स के उठाई हूँ और इस तरह एक इंच यहाँ पे ली हूँ। ये देखिए एक इंच यहाँ से ली हूँ। इसको जब मैं दूसरे कपड़े पे कटिंग करेगी तो मैं ये जो टैक्स का जगह है, ये देखिए ये जो जगह है मैं तीन इंच लेती हूँ।
तीन इंच लेने से कटोरी बहुत गहरा और बहुत सुंदर बैठ जाती है। फ्रेंड ये देखिए, ये आधा इंची आपको कटिंग कर देने का है। कटिंग करने के से आपको आधा इंची से, ये देखिए इस तरह आपको आधा इंची कटिंग कर देने का है। जब भी आप आधा इंच कटिंग कर देंगे तो बहुत सुंदर यहाँ पे आपका हुक बटन का पट्टी आता है, तो बहुत सुंदर लगता है, बहुत फिनिशिंग दिखता है। यहाँ पे बहुत फिनिशिंग दिखेगा इस तरह गोलाई पे। यहाँ पे एक इंची का पट्टी आपको ज्वाइंट कर देने का यहाँ से और यहाँ तक। तो फ्रेंड आते हैं दूसरे टैक्स पे। ये देखिए इस डॉट को बताएगी मैं, जो टैक्स होता है डॉट होता है, सादा ब्लाउज बोलते हैं। तो फ्रेंड इसका लंबाई मैं चार इंच ली हूँ। ये देखिए इस टैक्स का मैं लंबाई चार इंच ली हूँ, इसकी जो चौड़ाई है टैक्स का एक इंच ली हूँ। तो फ्रेंड आते हैं तीसरे टैक्स पे। ये देखिए तीन इंच है इसका टैक्स का लंबाई और यहाँ पे मैं आधा इंच ली हूँ। और ये देखिए फ्रेंड ये जो है यहाँ पे जो गोलाई मैं ली हूँ एक इंच पे गोलाई ली हूँ। ये देखिए यहाँ पे आपको एक इंची का गोलाई ले लेने का है। तो फ्रेंड आते हैं चौथे टैक्स पे। ये देखिए इसकी लंबाई तीन इंच है। जब भी हम लोग तीन इंच लेते हैं तो यहाँ पे जब भी हम लोग मोड़ के सिलाई करते हैं हुक बटन के लिए, यहाँ पे आधा इंच सिलाई में चला जाता है। इस टैक्स का लंबाई तीन इंच है, चौड़ाई इसको आधा इंच लेने का है। ये देखिए इसको जब भी हम लोग सिलाई करेंगे तीन इंच में से आधा इंच सिलाई में चला जाएगा, जो टैक्स है टैक्स में बचेगा आपको दो इंच पाँच पॉइंट। तो फ्रेंड आपको समझ में आया होगा। फ्रेंड ये देखिए यहाँ पे जो पूरी लंबाई है शोल्डर से लेके यहाँ तक मैं बढ़ाई नहीं हूँ, जितना हम अपना मेजरमेंट है उतना ही मैं ली हूँ। तो चलिए फ्रेंड हम लोग दूसरे कपड़े पे जब भी इसको रख के कटिंग करते हैं तो यहाँ पे जो फ्रंट पार्ट होता है यहाँ पे डेढ़ इंची बढ़ा लेने का है। फ्रेंड जब भी हम लोग ये, ये कटिंग करते हैं तो इसमें बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट दोनों निकल जाता है। तो चलिए फ्रेंड हम लोग जो जब भी कटिंग करते हैं किस तरह कटिंग करते हैं उस पर चलते हैं कटिंग किया हुआ पे। ये देखिए फ्रेंड हम लोग कटिंग किया, अभी इसको उठा कर हम लोग कपड़े पे किस तरह कटिंग किए हैं। ये देखिए हम लोग कपड़े पे कटिंग कर दिए हैं। ये देखिए ये कपड़े पे कटिंग किया हुआ है। तो फ्रेंड जितना शोल्डर उसका था उतना ही शोल्डर इसका भी है, जितना गला उसका है उतना ही गला इसका भी है। ये देखिए दो इंच पाँच पॉइंट, तीन inch shoulder, arm hole पाँच इंच पाँच पॉइंट, टेक्स का लंबाई तीन इंच। ये देखिए फ्रेंड यहाँ पे जब भी हम लोग बढ़ा के कटिंग कर रहे हैं तो यहाँ पे टेक्स का चौड़ाई तीन इंच रहना चाहिए। देखिए यहाँ पे तीन इंच टेक्स का चौड़ाई मैं ले ली हूँ। मार्जिन में मैं डेढ़ इंच रखी हूँ। ये देखिए मार्जिन में डेढ़ इंच रखने का है। और फ्रेंड जो यहाँ पे टेक्स में जाएगा वो कपड़ा मैं यहाँ पे तीन इंच मैं बढ़ा दी हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैं तीन इंच बढ़ा दी हूँ टेक्स में जो जाएगा।
यहाँ पे नहीं बढ़ाने का है, यहाँ पे जो मार्जिन में लेने का उतना ही बढ़ाने का, मैं डेढ़ इंच बढ़ाई हूँ, नीचे भी डेढ़ इंच ली हूँ, ऊपर भी डेढ़ इंच ली हूँ। यहाँ पे नीचे का जो तीन इंच टैक्स में लेगी मैं उसको बढ़ा दी हूँ। तो फ्रेंड आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह मैं बढ़ा के टैक्स का ली हूँ कपड़ा। फ्रेंड ये देखिए इसमें भी उसी तरह आपको आधा इंच कटिंग करके निकाल देने का है। तो फ्रेंड अभी देखिए मैं उस पर आपको बताई जो पेपर कटिंग था, अभी कटिंग करके हम लोग कपड़े पे किस तरह कटिंग करते हैं मैं आपको बस समझाई कि उसी तरह सेम टू सेम ये है, आप कटिंग कर लिए हैं। ये जो है आप कटिंग कर चुके हैं, ये फ्रंट पार्ट निकल गया, ये बैक पार्ट निकल गया है। तो फ्रेंड ये देखिए जब भी हम लोग उस पर परफेक्ट बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट एक ही साइज का था, अभी जब हम लोग कपड़े पे कटिंग किए हैं तो फ्रंट पार्ट ये देखिए जो फ्रंट पार्ट है डेढ़ इंच पाँच पॉइंट हम लोग इसकी लंबाई नीचे के साइड में बढ़ा लेते हैं, क्योंकि इसमें कटोरी नहीं रहता है। अगर आप कपड़े को ब्लाउज को आप खींच के देखेंगे तो डेढ़ इंच बड़ा आएगा। तो आप कोई भी टेक्स वाला ब्लाउज, डॉट वाला ब्लाउज, सादा ब्लाउज आप कटिंग कर रहे हैं तो आपको इस चीज़ का ध्यान देने का है कि डेढ़ इंच बढ़ा के ले लेने का। आपको मैं आज के दिन पे बता रही हूँ कि यहाँ पे डेढ़ इंच बढ़ाई हूँ, जो कि मैं न्यूज़ पेपर पे बढ़ा के कटिंग की हूँ, न्यूज़ पेपर पे बताई हूँ। तो फ्रेंड आप जब भी कटिंग करें फोर टेक्स का ब्लाउज तो पहले परफेक्ट नाप ले लेने का है, आपको कटिंग कर लेने का है। जब भी आप कपड़े पे कटिंग कर रहे हैं तो आपको डेढ़ इंच बढ़ा लेने का है। तो आपको इस तरह डेढ़ इंच नीचे के साइड में बढ़ा लेने का है, बढ़ा के कटिंग कर लेने का है। तो फ्रेंड आपके समझ में आ गया होगा कि जो फ्रंट पार्ट होता है किस तरह रहना चाहिए। अब इसी में से निकल गया है बैक पार्ट। ये देखिए फ्रेंड टेक्स का लंबाई चार इंच लंबाई लेने का है, आधा इंच सिलाई में जाने के चाहिए, आधा इंच आपको पकड़ के सिलाई कर लेने का है टेक्स के लिए। अगर आपका कमी हो जा रहा कपड़ा, आप आधा इंच से आप कमी भी लेके सिलाई कर सकते हैं फ्रेंड। उसी तरह ये देखिए जिस तरह मैं डेढ़ इंच इसमें बढ़ाई हूँ उसी तरह मैं डेढ़ इंच इसमें भी बढ़ा दी हूँ। ये देखिए उसी तरह मैं डेढ़ इंच यहाँ पे ऊपर के साइड में बढ़ाई हूँ, उसी तरह मैं यहाँ पे भी डेढ़ इंच बढ़ा दी हूँ। फ्रेंड जितना आर्म होल इसका है उतना ही दोनों का है आर्म होल, जितना गला उसका चौड़ाई है उतना ही गला मैं चौड़ाई ली हूँ। जब भी मैं गले का चौड़ाई ली हूँ यहाँ पे ये देखिए दो इंच पाँच पॉइंट मैं यहाँ पे बढ़ा दी हूँ। ये देखिए यहाँ पे ज़्यादा रहेगा, इस तरह मैं क्रॉस में ली थी। ये देखिए इस तरह मैं क्रॉस में ले ली थी। ये देखिए तो इसमें ये देखिए इस तरह मैं क्रॉस में लेके गोलाई करके बनाई हूँ। ये देखिए फ्रेंड यहाँ पे डेढ़ इंची का फ़र्क है, जो कि यहाँ पे दो इंच पाँच पॉइंट है, यहाँ पे डेढ़ इंची का फ़र्क है। तो फ्रेंड आपको इस तरह यहाँ पे गले का चौड़ाई नहीं देने का, आपको गले का चौड़ाई नीचे के साइड में देने का है। तो फ्रेंड ये देखिए आपको समझ में आ गया होगा किस तरह मैं ब्लाउज का कटिंग आपको बताई। अगर फिर भी आपको नहीं समझ में आ रहा फ्रेंड तो कमेंट करके पूछिए। फ्रेंड आपको समझ में आया होगा, आपको जो नहीं समझ में आता आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड अभी ब्लाउज का मैं आपको बताई किस तरह कटिंग किया जाता है, किस तरह बढ़ा के कटिंग किया जाता है। तो फ्रेंड अभी मैं आपको बाजू कटिंग बताएगी कि बाजू किस तरह कटिंग किया जाता है। तो फ्रेंड आपको ध्यान देने का ये बत्तीस इंच का ब्लाउज। फ्रेंड ये देखिए अभी बाजू पा जाते हैं जो कटिंग होता है। तो फ्रेंड ये देखिए मैं यहाँ से और यहाँ तक चार इंच ली हूँ। ये देखिए बाजू का लंबाई मैं चार इंच ली हूँ। बाजू की लंबाई फ्रेंड मैं बाजू की लंबाई चार इंच ली हूँ। फ्रेंड ये देखिए बाजू की चौड़ाई मैं नौ इंच ली हूँ। यहाँ पे ये देखिए बाजू का चौड़ाई मैं नौ इंच ली हूँ। फ्रेंड जब भी हम लोग मेजरमेंट लेते हैं, ये देखिए जब भी हम लोग को बाजू कटिंग करने का रहता है तो फ्रेंड कभी भी बाजू कटिंग करने का तो ये देखिए यहाँ का जो नीचे का आर्म होल होता है जॉइंट कपड़ा और ये जो शोल्डर का होता है दोनों पकड़ के खींच के आप इस तरह कटिंग करने का है। उसके बाद में फ्रेंड आपको ये देखने का है, ये लंबाई देखने का है। उसके बाद में आपको ये देखिए, ये देखिए आस्तीन का जो मोहड़ी होता है, ये देखिए बाजू की जो मोहड़ी होता है आपको उसको देख लेने का है। तो उसको आप जब भी मेजरमेंट लेंगे तो जो नीचे का साइड है उससे एक इंची कमी आएगा, तो ये आठ इंच आ जाता है। ये देखिए मैं आठ इंच ली हूँ। तो फ्रेंड इस तरह मैं लाइनिंग कर दी हूँ। ये देखिए आपको लाइनिंग दिख रहा होगा, मैं लाइनिंग कर दी हूँ। ये देखिए इस तरह मैं लाइनिंग कर दी हूँ। लाइनिंग करने के बाद में आपको इस तरह ये देखिए इस तरह पट्टी रख के आपको इस तरह लाइनिंग कर लेने का है। फ्रेंड गुलाई करने के बाद में फ्रेंड जो फ्रंट पार्ट कपड़ा होता है आस्तीन का, उसमें आधा इंची आपको निकाल लेने का है। ये देखिए फ्रंट पार्ट में आधा इंच, ये देखिए यहाँ पे आप एक से डेढ़ इंच छोड़ देने का है, यहाँ पे भी एक से डेढ़ इंच छोड़ देने का है। आपको आधा इंची कटिंग कर लेने का है। आधा इंची कटिंग करने के बाद में आप इस तरह आप ये देखिए इस तरह आप निशानी लगा सकते हैं कि ये फ्रंट पार्ट है। आप कट भी मार सकते हैं। यहाँ पे मैं कटिंग किया हूँ, ये आगे साइड जॉइंट होता है। तो फ्रंट कभी भी आप ब्लाउज को जॉइंट कर रहे हैं तो आगे साइड में जॉइंट करने का है। देखिए यहाँ से आपको आगे साइड जो आधा इंची कटिंग किए हैं आपको इधर से जॉइंट करने का है। ये देखिए फ्रेंड जो ये बीचों बीच का है आपको ये जो बाजू है यानी शोल्डर, ये जो शोल्डर है आपको यहाँ पे जब भी ये वाला शोल्डर ये वाला शोल्डर जॉइंट कर देते हैं, दोनों दोनों शोल्डर जॉइंट करने के बाद में आपको इस बाजू को उठा के आपको पिन से इस यहाँ पे जॉइंट कर देने का है। आपको जब भी आप पिन से जॉइंट कर देंगे उसके बाद में फ्रेंड ये आधा इस बाजू आएगा, आधा इस बाजू आ जाएगा। उसके बाद में फ्रेंड ये देखिए आप जब भी जॉइंट कर रहे हैं तो जो आधा इंची निकाले हैं वो ये देखिए जो कटोरी है टैक्स वाला हो या कटोरी वाला रहेगा, आपको आगे एक साइड के जो फ्रंट पार्ट होता उधर से आपको यहाँ से शुरू करने का जॉइंट करने के, देखिए यहाँ से आपको जॉइंट करना शुरू करने का है। तो फ्रेंड आपको समझ में आया होगा किस तरह फ्रेंड आपके बाजू का जितना लंबाई है, जितना चौड़ाई है, फ्रेंड उतना ही लेने का है, उसके हिसाब से आपको कटिंग करने का है। तो फ्रेंड इसका ध्यान देने का है आपको, कन्फ्यूजन ताकि ना हो। आप एक इंच एक्स्ट्रा ले लेने का, मैं नौ इंच ली हूँ बत्तीस इंच का, आपको दस इंच लेने का है। तो फ्रेंड इस तरह आपको ब्लाउज कटिंग करना आपके के लिए बनाना आसानी होएगा। तो फ्रेंड आपके समझ में आया होगा कि मैं किस तरह बताई कि दोनों शोल्डर ज्वाइंट करने के बाद में आपको ये इसको ये जो बीचों बीच पार्ट होता है आपको बीच पे पिन लगा देने का है, आधा इंची वाला यहाँ से शुरू कर देने का, आपको ज्वाइंट करते चले जाने का, इस तरह आपको ज्वाइंट करने का है। फ्रेंड आपको समझ में नहीं अगर आएगा तो फ्रेंड आप हमारा वीडियो न्यूज़ पेपर पे मैं कटिंग करके सिलाई करके डाली हूँ, आप उस पे जाके देख सकते हैं इसी चैनल पे। तो फ्रेंड मिलते हैं अगले नए वीडियो के साथ में।